मैं अशुक मा स्वागत है आपका ट्रू मीडिया चैनल में उत्तर परदेश के मैनपुरी में परशासन ने कुछ दिन पहले खाली कराए गए पुराने सपा कार्याले पर बिल्डोजर चला दिया गया अभी तक कोई राहत नहीं मिल पाई है मैनपुरी नगर के देवी रोड पर नगर पालिका के नजदीक समाजबादी पार्टी का पुराना नगर कार्याले था सपा का पुराना कार्याले जिस जगह पर बना हुआ था वह जगह पंचायत में 2004 में आवंटित की गई थी नो सितमबा को पुराने सपा कार्याले पर नोटिस चस्पा कराया गया था नोटिस में लिखा गया था कि सपा कार्याले के लिए जिला पंचायत की जमीन पर बने दो कख्षो का आवंटन किया गया था कारेले दूसरी जगह बनने से पास सितंब कोई या पट्टा खारीश कर दिया गया है इसलिए कारेले को दो दिन में खाली करा दिया जाए लेकिन इसके बाद भी सपाईयों ने कारेले खाली नहीं किया तो परसासनी अधिकारी पुलिस पोर्स के साथ सपा कारयले को खाली कराने पहुंचे और कारयले खाली करवा कर ताले डाल दिये गई है। इस मामले को लेकर सपा के पूर्व सदर विधायक राजू यादव कारे करताओं के साथ जिला अधिकारी कारयले भी पहुंचे थे लेकिन उनको कोई रहात नहीं मिली। तब सपा ने हाई कोट का रुख करते हुए याची का दायर की, हाई कोट की तरफ से अभी तक कोई सुनवाई नहीं हो पाई है, तब तक सपा के पुराने कारयले पर परशाशन ने बुल्डोजर चलवा दिया, जिला पंचायत के अपर मुख्य अधिकारी ओपी सिंग ने बत अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं, तो हमारे पेज को लाइक करें